चलो ट्रेडिंग सीखते हैं। एक बार फिर से आप सभी का हमारे चैनल Trader Deepa में बहुत बहुत स्वागत है। जिन्होंने भी चैनल ज्वाइन नहीं किया है फटाफट से जाके ज्वाइन कर लीजिए और हमारे दूसरे चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। चैनल का नाम है chalo trading sikhate hain। उस चैनल पे डेली वीडियोस आती हैं तो वहाँ पे भी जाके आप वीडियो को चेक कर सकते हैं। और जिन्होंने भी टेलीग्राम चैनल नहीं ज्वाइन किया है फटाफट से जाके चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। बिल्कुल फ्री है, कोई चार्जेस आपको पे नहीं करने हैं। मार्केट से रिलेटेड अपडेट आपको टेलीग्राम चैनल पे भी मिलते रहेंगे। और यहाँ पे मैं बात कर रही हूँ bank Nifty की, और bank Nifty में हम अलग अलग strategy से चेक कर रहे हैं। जैसे कि अभी तक हमने टोटल चार strategy सीखी है। जिन्होंने भी strategy की वीडियो नहीं देखी है हमारे दूसरे चैनल chalo trading sikhate hain, वहाँ पे उसकी प्लेलिस्ट बनी है, तो वहाँ पे जाके वो वीडियो को देख सकते हैं। वहाँ पे चारों strategy की वीडियो मिल जाएगी। प्लस यहाँ पे मैं आपको बता दूँ कि यहाँ पे हम पेपर ट्रेडिंग करते हैं, जिसके लिए कि आपको एक फ्री ऐप पता होगा, नहीं पता होगा तो उसकी भी जो वीडियो है वो हमारे chalo trading sikhate hain इस चैनल पे है, जहाँ पे आपको टेन लैक्स का वर्चुअल मनी मिलता है और वहाँ पे आप जाके पेपर ट्रेडिंग कर सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे अभी हम इस मंथ नवंबर मंथ में पेपर ट्रेडिंग कर रहे हैं। दिसंबर मंथ में हम एक चैलेंज लेंगे, क्योंकि अभी क्या होता है जो ट्रेडिंग होती है, मैं जो trade करती हूँ वो डेली नहीं हो पाता है, कभी-कभी होता है, कभी-कभी मैं पूरा दिन trade ही नहीं लेती हूँ क्योंकि मेरे पास भी ऑफिस का वर्क रहता है और आप लोग भी ऑफिस का वर्क करते होंगे। तो यहाँ पे मैं दिसंबर मंथ में चैलेंज लेने वाली हूँ। दिसंबर मंथ, फुल दिसंबर मंथ हम चैलेंज लेंगे और फुल दिसंबर मंथ हम ट्रेडिंग करेंगे। जो हमें वर्चुअल मनी मिलता है टेन लैक्स, उसमें से हम फिफ्टी थाउजेंड यूज़ करेंगे और फिफ्टी थाउजेंड से हम ट्रेडिंग करना स्टार्ट करेंगे। सिर्फ एक लॉट से trade करेंगे और पूरे दिसंबर मंथ में देखेंगे कि वर्चुअल मनी से हमने लास्ट में profit किया या loss किया, और जो strategy हमने सीखी ना उसी strategy से हम trade लेंगे, ठीक है। और यहाँ पे हम देखेंगे अगर हमें वर्चुअल मनी से profit हुआ तो हम जैन मंथ से फिर एक्चुअल मनी से भी ट्रेडिंग करना स्टार्ट करेंगे एक लॉट से, ठीक है। अगर हम वर्चुअल मनी में loss में क्लोज हुए तो फिर हम एक्चुअल मनी से trade नहीं करेंगे, क्योंकि जब वर्चुअल मनी में हम profit नहीं कर सकते तो वहाँ पे हमारा जो एक्चुअल मनी लगा रहेगा उससे हमारे इमोशंस जुड़े रहेंगे, क्योंकि यहाँ पे वर्चुअल मनी में हमें पता है कि ये हमारे अपने पैसे नहीं है, ठीक है। तो एक कहीं ना कहीं माइंड में ये पता रहता है, ठीक है। तो यहाँ पे आज हम बात करेंगे bank Nifty की, और bank Nifty में हम बात करेंगे जो हमारा पहला strategy हमने सीखा था previous day high low closing वाली strategy से bank Nifty में कितने trade बने, कितने एसएल हिट हुए, कितने target अचीव हुए, ठीक है। तो अगर आप सिंगल सिंगल strategy से वीडियो देखना चाहते हैं तो आपको इस चैनल Trader Deepa में मिलेगा, और पूरे तीनों चारों strategy को मिला के वहाँ पे कितने क्या trade बनते हैं, कितने एसएल हिट होते हैं, target अचीव होता है, वहाँ पे वो तीनों चारों strategy कैसा वर्क करती है डेली मार्केट में, तो वो वीडियो आपको दूसरे चैनल chalo trading sikhate hain उसमें मिल जाएगा। तो वहाँ पे आप जाकर चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। अब हम यहाँ पे बात करेंगे सबसे पहले bank Nifty की, उसके बाद आपको आ जाएगी nifty50 की वीडियो। और इस चैनल पर मेरा डेली मतलब कंटिन्यू वीडियो नहीं आ पाता है क्योंकि मेरे पास इतना टाइम नहीं मिलता है, बट मैं ट्राई करूँगी कि डेली मैं वीडियो डाल सकूँ कि जैसे कि हमने अभी तक टोटल चार strategy सीखी है, तो हमने सीखा है previous day high low strategy, इस strategy से हमें कितना trade मिलता है nifty bank nifty में, उसकी वीडियो डाल सकूँ। दूसरा हमने सीखा है फाइव मूविंग एवरेज, उस उस strategy से हमें bank nifty nifty में कितने trade मिलते हैं उसकी वीडियो डाल सकूँ। तीसरा हमने सीखा है pivotpoint, pivotpoint से हमें कितने trade मिलते हैं डेली मार्केट में, उसकी वीडियो डाल सकूँ। गैप बॉर्डर, गैप बॉर्डर ज़्यादातर डेली मार्केट में तो वर्क नहीं करता, मतलब इतना कि डेली मार्केट में वर्क करे, कभी कभी होता है गैप बॉर्डर वहाँ पे बहुत अच्छा वर्क कर जाता है, ठीक है। और यहाँ पे आज हम बात करें, जैसे कि एग्जांपल में बताती हूँ, जैसे कि bank nifty बहुत बड़ा गैप अप ओपन हो गया, ठीक है, फिर वहाँ पे एक रेंज बना, रेंज बनने के बाद धीरे धीरे करके ऊपर निकल गया, ठीक है, तो वहाँ पे गैप बॉर्डर का कुछ यूज ही नहीं हुआ, ठीक है। तो ज़रूरी नहीं कि हर strategy डेली वर्क करे, कभी कभी कोई कोई strategy वर्क नहीं करती है, जो भी strategy वर्क करती है वो हंड्रेड परसेंट वर्क नहीं करती है, ठीक है। तो यहाँ पे ये आपको मान के चलना है कि कोई भी कितनी भी बेस्ट से beststrategy भी होगी ना, वो हंड्रेड परसेंट वर्क मार्केट में नहीं करती है, ठीक है। अब हम चलिए चेक कर लेते हैं अपने जो previous day high low closing strategy हमने सीखी है, उस strategy को हम चेक कर लेते हैं। तो उसके लिए हमने हमें सिंपल से कुछ भी नहीं करना है, सिंपल से हमें मार्किंग करना है। अगर हम 24 तारीख की मार्केट को देख रहे हैं तो हमें 23 तारीख की मार्केट का यहाँ पे मार्क करना है। 23 तारीख में मार्केट में आप देखोगे नीचे रेड कलर से हमने मार्केट का लो मार्क किया है, चार्ट का येलो से क्लोजिंग मार्क किया है और ग्रीन कलर से हमने जो प्रीवियस डे का हाई है यानी तेईस नवंबर का हाई है वो मार्क किया है। अब आ जाते हैं हम चौबीस नवंबर की डेट में कि चौबीस नवंबर में देखेंगे कि हमें कितने trade मिले हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हम पहले ही अगर आपने वीडियो नहीं देखी होंगे, जो नए व्यूअर होंगे उनको नहीं पता होगा, यहाँ पे जब भी कोई भी बड़ी कैंडल बनती है, जैसे कि bank nifty में सत्तर अस्सी नब्बे सौ पॉइंट की कैंडल बनती है तो हम वहाँ पे trade नहीं लेते। nifty50 में तीस पॉइंट चालीस पॉइंट पच्चीस पॉइंट ऐसे कैंडल बनती है तो वहाँ पे हम trade नहीं लेते, ठीक है। हम कोशिश करते हैं कि जितनी छोटी सी छोटी कैंडल बने वहाँ पे हम trade लेते हैं, ठीक है। तो चलिए हम चेक कर लेते हैं bank Nifty में। bank Nifty में देखेंगे कि जो हमारी strategy है उसने आज वर्क किया है या नहीं किया है, तो वो हम चेक कर लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखेंगे फर्स्ट फाइव मिनट्स की जो कैंडल है वो कैंडल बनी है बेरिश टाइप की, ठीक है। ये जो फर्स्ट फाइव मिनट्स की कैंडल बनी है ये बनी है बेरिश टाइप की, ठीक है। बट यहाँ पे देखेंगे प्रीवियस डे हाई और क्लोज के क्लोज के बीच में क्लोज हुई है, ठीक है। ना तो उसने बुलिश कैंडल बनाई कि प्रीवियस डे हाई को ब्रेक किया हो, या बेरिश कैंडल बनाई तो प्रीवियस डे लो को मतलब क्लोजिंग को ब्रेक किया हो, ऐसा कुछ भी नहीं बना। और ये कैंडल भी बड़ी कैंडल है, ठीक है। अब हम देखते हैं और कहाँ पे trade बना, ठीक है। तो यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे जितनी भी यहाँ पे कैंडल बनी है ये सारी प्रीवियस डे हाई और प्रीवियस डे क्लोज के बीच में बनी है, ठीक है। उसके बाद धीरे धीरे मार्केट में यहाँ पे देखेंगे इस वाली कैंडल ने नीचे साइड में क्लोजिंग दी है, बेरिश कैंडल बनी है। यहाँ पे इस वाली कैंडल को देखेंगे ना, ये बेरिश कैंडल बनी है। थोड़ा सा हम चार्ट को क्या करते हैं, थोड़ा सा बड़ा करते हैं जिससे कि प्रॉपर चीज़ें समझ में आए। तो हम थोड़ा सा चार्ट को यहाँ पे जूम करते हैं। हाँ, यहाँ पे हमने चार्ट को बड़ा कर दिया, ठीक है। अब यहाँ पे देखेंगे कि यहाँ पे हमारा trade कहाँ पे बना है, ठीक है। तो यहाँ पे एक trade हमारा यहाँ पे बना है, कहाँ पे, इस वाली कैंडल पे, ठीक है। ये जो रेड कलर की दिख रही है ना बेरिश कैंडल, इस वाली कैंडल पे बना है, ठीक है। ये 955 की कैंडल है। अब यहाँ पे trade बना है क्यों? क्योंकि ये इस कैंडल को देखेंगे ना तो जो प्रीवियस डे का क्लोजिंग है उसके नीचे जाकर कैंडल ने क्लोजिंग दी है, ठीक है, क्लोजिंग दी है। प्लस यहाँ पे देखेंगे नेक्स्ट कैंडल ने इसको ब्रेक किया है क्या, तो ये भी देखेंगे तो नीचे के साइड में इस ग्रीन कलर ने ब्रेक भी किया है, ठीक है। बट यहाँ पे देखेंगे कितने पॉइंट्स इस कैंडल ने ब्रेक किया है, ठीक है, क्योंकि bank Nifty में कम से कम वेट करो, दो चार पॉइंट आगे निकले उसके बाद ही एंट्री लो। अब इस कैंडल का अगर हम रेड वाली कैंडल का लो देखेंगे तो कितना है यहाँ पे तिरालीस पाँच सौ चौहत्तर के आसपास है, पाँच सौ चौहत्तर के आसपास है। ग्रीन कलर का लो देखेंगे तो कितना है, पाँच सौ इकहत्तर के आसपास है, ठीक है। तो यहाँ पे देखेंगे दो तीन पॉइंट का डिफरेंस है, ठीक है। तो यहाँ पे कम से कम तीन चार पॉइंट का यहाँ पे वेट करो, ठीक है। और उससे पहले एक चीज़ और बताना मैं भूल गई, यहाँ पे एक चीज़ और बताना है आपको, एक मिनट हाँ। तो यहाँ पे अगर हम देखेंगे एक trade हमारा यहाँ पे भी बना है, ठीक है। उससे पहले हमारा trade ऑलरेडी यहाँ पे बन गया है, ठीक है। यहाँ पे मैंने ध्यान नहीं दिया। यहाँ पे अगर आप देखोगे ना इस वाली कैंडल को, ये वाली कैंडल को आप देखोगे ना, ये बुलिश कैंडल बनी है, ठीक है, हैमर टाइप की कैंडल बनी है। और ये कैंडल ने जो है प्रीवियस डे क्लोज के ऊपर जाकर कैंडल क्लोज हुई है, ठीक है। और जैसी नेक्स्ट कैंडल ने, इस कैंडल ने, रेड कैंडल ने जो बेरिश कैंडल बनी है, इस कैंडल ने ब्रेक किया, हमने एंट्री लिया, ठीक है। और यहाँ पे आप देखोगे तो यहाँ पे हमारा target बहुत अच्छा मिला है, ठीक है, बहुत बड़ा target मिला है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा जो फर्स्ट trade है यहीं पे बना है, क्योंकि आप इस कैंडल को देखोगे ना बुलिश कैंडल बनी है, यहाँ पे हैमर टाइप की कैंडल बनी है, ठीक है। और प्लस इस कैंडल ने प्रीवियस डे जो क्लोज था उसके ऊपर जाकर क्लोजिंग दी, नेक्स्ट कैंडल जैसी निकली यहाँ पे हमारी एंट्री बनती है, ठीक है। तो जिन्होंने भी अगर यहाँ पे एंट्री नहीं ली, ठीक है, कॉल साइड में, अब पुट साइड के लिए भी देखेंगे ना तो यहाँ पे पुट साइड का एक trade बनता है, जिन्होंने यहाँ पे एंट्री मिस कर दी। पुट साइड का यहाँ पे trade क्यों बनता है, क्योंकि ये वाली कैंडल ने भी क्या किया, प्रीवियस डे क्लोज के नीचे क्लोजिंग दी, नेक्स्ट कैंडल ने इसको ब्रेक किया, ठीक है। बट यहाँ पे अगर देखेंगे मुश्किल से दो तीन पॉइंट से ही ब्रेक किया है, ठीक है। तो वेट कर, कभी भी bank Nifty में trade लेना है ना, कम से कम पाँच पॉइंट निकले आगे, चार पाँच पॉइंट ऊपर निकले तभी हमें trade लेना चाहिए, तुरंत नहीं लेना चाहिए, क्योंकि कभी-कभी होता है कि मार्केट वहीं से एक दो पॉइंट नीचे गई और वापस वहाँ से रिवर्स हो गई, ठीक है। तो कम से कम bank Nifty में पाँच सात पॉइंट आगे निकले तब आपको एंट्री लेना है, ठीक है। और यहाँ पे सिर्फ पेपर ट्रेडिंग करना है, पेपर ट्रेडिंग करके चेक करना है कि जो चीज़ हम कर रहे हैं वो मार्केट में कितना परसेंट काम करता है और कितना परसेंट काम नहीं करता है, ठीक है। तो यहाँ पे आपने देखा हमें कॉल साइड का यहाँ पे trade मिला फर्स्ट trade, ठीक है। फर्स्ट trade में ही हमें बहुत अच्छा target देखने को मिला, ठीक है। अब देखेंगे यहाँ पे कि हमारा सेकंड trade कहाँ पे बना, ठीक है। फर्स्ट trade अगर हमने देखा तो हमें previous day high low closing वाली strategy से trade मिला, ठीक है, क्योंकि ये इस कैंडल को देखेंगे तो प्रीवियस डे क्लोज के ऊपर क्लोज हुई और वही से हमें ये trade मिला, ठीक है। तो आपने देखा यहाँ पे बहुत अच्छा target मिला, ठीक है, हमारी ये वाली strategy से। उसके बाद देखेंगे और कहाँ trade, कहाँ पे trade बना, तो थोड़ा सा हम चार्ट को यहाँ पे लेके आते हैं तो प्रॉपर समझ में आएगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखेंगे दूसरा trade हमारा कहाँ पे बना, तो धीरे धीरे मार्केट यहाँ पे एक रेंज में था, यहाँ पे एक रेंज में था, ठीक है। कोई भी कैंडल प्रीवियस डे हाई के आसपास नहीं बनी, ठीक है। यहाँ पे एक कैंडल प्रीवियस डे हाई के आसपास बनी थी, ठीक है। बट यहाँ पे देखेंगे नेक्स्ट कैंडल इसको ऊपर के साइड में ब्रेक नहीं की, तो कॉल साइड का trade नहीं बना। फिर इस वाली कैंडल को देखेंगे, ये काफ़ी बड़ी कैंडल है, नीचे के साइड में अगर बनी भी है तो बहुत बड़ी कैंडल है, इतनी बड़ी कैंडल का हमें trade नहीं लेना है क्योंकि हमारा एसएल जो है बहुत बड़ा हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद कहाँ पर trade बनना बनता है, उसके बाद हमारा trade बनता है यहाँ पे, ठीक है, इस वाली कैंडल पे। इस वाली कैंडल को देखेंगे, इसने प्रीवियस डे क्लोज को टच करके बुलिश कैंडल बनी है, बट नेक्स्ट कैंडल इसको ब्रेक नहीं किया, तो यहाँ पे भी हमारा trade नहीं बनता, ठीक है। उसके बाद देखेंगे यहाँ पे इस वाली कैंडल को, ये भी कैंडल बुलिश कैंडल बनी है, प्लस प्रीवियस डे हाई के ऊपर जाकर क्लोजिंग दी। जैसी नेक्स्ट कैंडल निकली यहाँ पे हमारी एंट्री बनती है और यहाँ पे भी देखेंगे बहुत अच्छा यहाँ पे target देखने को मिला, ठीक है। अगर आपने इस कैंडल में एंट्री मिस कर दी तो यहाँ पे भी एक एंट्री यहाँ पे बनती है, ये भी कैंडल बुलिश कैंडल बनी है, नेक्स्ट कैंडल ने इसको ब्रेक किया है तो यहाँ पे भी एंट्री बनती है, एसएल हमारा इसी कैंडल के नीचे रहेगा, ठीक है। अगर आपने यहाँ इस वाली कैंडल एंट्री को मिस नहीं किया तो एसएल इस कैंडल के नीचे रहेगा। अगर इस वाली कैंडल को आपने मिस कर दिया तो इस वाली कैंडल पर भी एंट्री ले सकते हैं, एसएल कैंडल के नीचे लगाएंगे, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे देखोगे बहुत अच्छा यहाँ पे target देखने को मिला है, ठीक है। तो यहाँ पे आपने देखा जो हमारा प्रीवियस डे हाई लो और क्लोजिंग वाली जो strategy थी उससे हमें कितने trade मिले आपने देखा आपने। तो यहाँ पे देखेंगे तो हमें टोटल दो trade मिले, ठीक है। दो trade में से देखेंगे दोनों trade में हमारा कितना target अचीव हुआ, दोनों trade में हमारे target अचीव हुए, ठीक है। दोनों trade में हमारे क्या अचीव हुए, target, ठीक है। और यहाँ पे देखेंगे हमारे ऐसे एक भी हिट नहीं हुए अगर हमने सही trade लिया है तो, ठीक है। तो आई होप ये छोटी सी वीडियो आपको थोड़ी सी हेल्पफुल लगी होगी। वीडियो हेल्पफुल लगी होगी, वीडियो अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पे नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।